नमस्कार दोस्तों मैं हूँ दॉक्टर दिव्या और वेल्कम वन्स अगें टू हेल्दी योग पंडाज दोस्तों अक्सर प्रेग्नेंसी में कई कॉम्प्लिकेशन होती हैं जिनकी वज़े से ब्लग प्रेशर बढ़ जाता है पाउ में सूजन आने लगती है और अक्सर पाउ में दर्द रहता है इसकी वज़े से माक्सम लेडिस बहुत परेशान रहती हैं इसी के लिए हमारी एक्सपर्ट ने आपको बताई है एक सिंपल सी एक्सरसाईज आए अब देखते हैं एंकल क्राइग दूरों पर को फैला दीजिए कमर में से सिधा हो सके इतना बैठने के कोशिश कीजिए अभी लेफ पर को राइट पर के निस पर रखने के कोशिश कीजिए लेफ्ट हैंड से राइट लेग के एंकल को पकड़िए और राइट हैंड से लेफ्ट के फिंगर को पकड़िए एंकल से रोटेट करने की कोशिश कीजिए हो सके इतना बड़ा रोटेशन त्री टाइंज नाव रिवर्स ओके अभी दूसरे पैर से राइट हैंड से एंकल भी ग्रीप दीजिए लेफ्ट हैंड से फिंगर को पकड़िए एंकल से रोटेट करने की कोशिश कीजिए जैसे जैसे पैक्टिस बढ़ती जाएगी एसे से एंकल मसल्स लूस होते जाएंगे फ्लेक्सिविटी बढ़ते जाएंगी अभी दोरों पैर को खोल के दिरे दिरे सुखा सन में बैठने की कोशिश कीजिए ये हो गया अंकल क्रैंक इस एक्सिशाइज के दवारा पैरों की सुझन को कम करके ब्लद सिर्कुलेशन की कमी को सुधारा जा सकता है जिससे चलने में आसानी होती है साथ ही डर्द से काफी राहत मिलती है ध्यान रखें, जिनने ओपरेशन की दवारा पैरों में रॉड या प्लेट लगी हो, उन्हें ये exercise नहीं करनी चाहिए बहुत ही आसान सी exercise है, जिसे आप घर बैटे कर सकते हैं मगर एक expert की guidance बहुत जरूरी हो जाती है, क्योंकि आप और आपका बच्चा दोनों ही बहुत important है तो take care